किसी समय एक गांव में एक कालू नाम का व्यापारी रहता था। उसके पास कुछ पशु थे जिनमें दो बैल, बकरी, गधा और एक गाय का बच्चा भी था। उसे एक भयंकर बीमारी लग जाती है जिससे ना वो कुछ खा पाता और ना ही उठ पाता था। व्यापारी कौवा ने उसका बहुत इलाज कराया, लेकिन उस पर किसी भी दवाइयों का असर नहीं हो रहा था। यह जानकर व्यापारी बहुत उदास होता है। वो सोचता है,
इसको भी वही बीमारी है जो उसकी माँ को थी। बहुत ही इलाज करने के बावजूद भी उसकी माँ ठीक नहीं हो पाई थी, तो ये कैसे ठीक हो पाएगा? ये बछड़ा बस कुछ दिनों का ही मेहमान है, ये ज्यादा समय तक जीवित नहीं रह पाएगा। और वैसे भी अगर ये यहाँ रहा तो हमारे बैल भी उस बीमारी की चपेट में आ जाएंगे। मुझे उसे कहीं दूर जंगल में छोड़ने जाना पड़ेगा और वैसे भी ये आज नहीं तो कल जरूर मर जाएगा।
वो किसान उस बीमार बच्चे को अपने साथ जंगल में ले जाने लगा और चलते हुए बोलता जा रहा था,
है ऊपर वाले, मुझे तो बहुत बड़ा घाटा हो गया। ये बछड़ा तो कुछ भी नहीं खा रहा था और ना ही इस पर कोई दवाइयों का असर हो रहा था। ऊपर से खर्चा भी बढ़ रहा था। कहीं इसकी ये लाइलाज बीमारी मेरे और बैलों को लग जाती तो मैं बर्बाद हो जाता।
और फिर उस बछड़े को एक गड्ढे में मरने के लिए फेंक देता है। बछड़ा बेचारा खून से लू लूहान होकर वहीं पड़ा रहता है। कुछ देर बाद वहां एक रानो नाम की चिड़िया अपनी एक गाय के साथ वहां आती है। उसकी नजर जब गड्ढे में पड़ती है तो उसमें उसे एक अधमरा बछड़ा दिखाई देता है। वो उसे तुरंत निकालती है और अपने घर ले जाती है। अरे बेटी सुनो, तुम जल्द से जल्द जंगल से कुछ जड़ी बूटियां ले आओ। मुझे एक बछड़ा गड्ढे में मिला था, लगता नहीं कि अब यह जीवित रह पाएगा, लेकिन फिर भी प्रयास करना ही होगा।
माँ, तुम इस बछड़े को यहाँ क्यों लाई? इसकी वजह से हमारी गाय में भी यह बीमारी फैल जाएगी। तुम्हें पता नहीं है कि इसे बहुत खतरनाक बीमारी है जिसका कोई इलाज नहीं। तुम इसे वापस छोड़ के आओ।
तुम इसकी चिंता मत करो, इस बीमारी का इलाज है। तुम जल्द से जल्द कुछ जड़ी बूटियां ले आओ।
ठीक है, मैं जाती हूँ।
ranochidiya जब बाहर आती है तो वो देखती है कि उसकी गाय उस बीमार बछड़े के पास बैठी थी। वो खुश होती है। फिर ranochidiya जड़ी बूटियों का उपयोग करके उनकी दवाई बनाती है और बछड़े को खिला देती है। कुछ दिनों तक दवाई खिलाने के बाद वो बछड़ा बिल्कुल ठीक हो जाता है। सभी बहुत खुश होते हैं। ranochidiya उसका नाम सोना रखती है। सोना को नया और अच्छा मालिक मिल गया था और एक माँ भी। कई महीने बीत जाते हैं। अब वो मरियल और कमजोर बछड़ा एक हट्टा कट्टा बैल बन गया था। एक दिन एक जमींदार चील रानो के घर आता है।
काफी महीने हो गए, लेकिन अब तक तुमने मेरा उधार नहीं चुकाया। अगर आज तुमने मेरा उधार नहीं दिया तो तुम्हें मुझे अपनी सारी खेत की जमीन देनी पड़ेगी।
हाँ, मैं जानती हूँ सेठ जी, मुझे आप बस फिर से कुछ महीनों का समय दीजिए, मैं पक्का आपका सारा उधार चुका दूंगी।
कैसे चुकाओगे उधार? काम धंधा तो कुछ करती नहीं और ना ही तुम अपने खेत में फसल बोती हो, तो मैं कैसे यकीन करूं?
मालिक, आप बस आखिरी बार मेरा यकीन करिए, मैं कुछ न कुछ करके आपका उधार चुका दूंगी, नहीं तो आप जब तक मेरे बैल को अपने पास रख लीजिए।
ये ठीक है, लेकिन मैं तुम्हारे बैल का क्या करूंगा? मेरे पास पहले से ही कई बैले हैं, देनी है तो अपनी गाय दो।
जमींदार चील जानता था कि ranochidiya का इकलौता सहारा उसकी गाय थी। वो उससे उसकी गायें छीनना चाहता था ताकि रानो बेबस हो जाए और जमींदार उसकी सारी जमीन हड़प ले। ranochidiya भी यह बात जानती थी, फिर भी वो उसे अपनी गाय दे देती है।
अगर तुम अपना उधार नहीं चुका पाए तो अपना खेत और बैल दोनों को देने के लिए तैयार रहना।
जब यह बात सोना को पता लगती है तो उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। ranochidiya अपनी बेटी को जमींदार की बात बताती है। अब मुझे समझ नहीं आ रहा कि अब आगे क्या होगा। ट्रैक्टरों के जहरीले धुओं के कारण और केमिकल रसायनों के छिड़काव के कारण यह जमीन बंजर हो गई है। अब इस खेत में एक अन्न भी नहीं बो सकते। अब मुझे कोई रास्ता नहीं दिखाई दे रहा है। अब हम सब कुछ खो देंगे।
ऐसा मत सोचो माँ, प्रभु हमें कोई न कोई रास्ता जरूर दिखाएंगे।
सोना बेल यह सब सुनता रहता है। उसे भी समझ आ जाता है कि उसका मालिक मुसीबत में है। तभी सोना एक बैल होने के बावजूद ranochidiya की मदद करने की सोचता है। सुबह सुबह रानो अपने खेतों में जाती है तो वो देखती है कि अचानक से उसके खेतों में फसलें उग गई हैं। ranochidiya यह सब देख के चौंक जाती है। ये कैसे हो सकता है? एक ही रात में ये फसलें कहाँ से आ गई, वो भी बंजर जमीन से। तभी उसकी नज़र सोना पर पड़ती है। ranochidiya समझ जाती है कि यह सब सोना ने किया है। वो उसके पास जाती है। सोना बेटा, ये तुमने किया? तुम कोई साधारण बैल नहीं हो, तुम तो चमत्कारी बैल हो। फिर रानो और उसकी बेटी मिलकर फसलों को काटती है और उसे बाजार में बेच देती है, जिससे रानो के पास इतने पैसे हो जाते हैं कि वो जमींदार का उधार चुका देती है और अपनी गाय वापस छुड़ा लेती है। जमींदार बहुत हैरान होता है।
इस गरीब किसान रानो के पास इतनी जल्दी इतने पैसे कहाँ से आए? इसने कहीं चोरी तो नहीं की? लगता है इसने कहीं से चोरी की है या इसे कोई खजाना मिल गया है। हम्म, ये तो पता करना ही पड़ेगा।
आज तो कमाल हो गया, हमारा सोना साक्षात नंदी जी का अवतार है। इसने एक ही रात में बंजर खेत में फसलें उगा दी। हम किस्मत वाले हैं कि हमें ये जादुई बैल मिला।
माँ, लगता है अब सोना के कारण हमारी सारी गरीबी मिट जाएगी।
जमींदार यह सब सुन लेता है। वो जान जाता है कि किसान के पास एक जादुई बैल है। अब वो उसे पाना चाहता था। जमींदार चील उस बैल को चुरा लेता है और उसे ले जाने लगता है।
वाह वाह, क्या बात है, ये बैल तो पूरे सोने की मशीन है। अगर मैं इसे बेचूंगा तो मैं मालामाल हो जाऊंगा।
सोना जानता था कि यह जमींदार उसे कहाँ ले जा रहा है, लेकिन वो चुपचाप उसके साथ चलता है। फिर वो जमींदार चील सोना बैल को उसी व्यापारी के पास ले जाता है जिसने सोना को मरने के लिए गड्ढे में फेंका था।
अरे व्यापारी जी देखो, मैं एक हट्टा कट्टा बैल लाया हूँ और ये एक चमत्कारी बैल भी है।
अरे जमींदार जी, आइए आइए, यह बैल तो सच में बहुत ताकतवर लग रहा है। ऐसा बैल तो हमारे पास भी नहीं है। अगर ये सच में चमत्कारी है तो मैं नहीं मानता, लेकिन फिर भी मैं इसे खरीदने के लिए तैयार हूँ।
वो व्यापारी सोना को नहीं पहचान पाता, लेकिन सोना उसे पहचान लेता है। वो पलटता है और जमींदार को एक लात मारता है, जिससे जमींदार दूर जाके गिरता है। फिर सोना सभी बैलों को अपनी शक्तियों से आजाद कर देता है। सभी बैल और गाय इधर-उधर घूमने लगती है,
आ, आ, बचाओ बचाओ, आ, आ, बचाओ, कोई मुझे बचाओ।
जिसके कारण वो व्यापारी उनके नीचे आके अपने प्राण त्याग देता है। फिर सोना भागकर वापस अपने घर जाता है, जहां सभी उसे ढूंढ रहे होते हैं। सोना, कहाँ हो, कहाँ हो सोना मेरे बेटे? अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना। धन्यवाद। रामपुर के जंगल में टुन्नू नाम का एक पक्षी अपनी पत्नी ranochidiya के साथ रहता था। वो बहुत ही गरीब था और जंगल से लकड़ी काट कर लाता था और उसी को बेचकर अपना गुजारा करता था। उनकी एक बेटी भी थी। एक दिन,
रानो, अरे ओ रानो, मैं जंगल जा रहा हूँ लकड़ियाँ लाने। तुम खाना खा लेना और गुड़िया का ख्याल रखना।
आप भी अपना ध्यान रखना, जंगल में शिकारी पक्षी बहुत आए हुए हैं। टुन्नू जंगल में जाकर लकड़ियां काटने लगता है। तभी वो देखता है
ये क्या है? ये तो एक छोटा सा बछड़ा है और गड्ढे में गिर गया है और उसकी माँ ये गाय आसपास घूम रही है। अगर मैं उसको निकालने में समय लगा लूंगा तो लकड़ियाँ नहीं काट पाऊंगा और गाय को चिल्लाते हुए भी नहीं देख सकता। मुझे मदद करनी ही पड़ेगी।
और टुन्नू चिढ़ा जाकर गाय के बछड़े को गड्ढे से निकालता है। उन्हें बचाने में उसका अच्छा खासा समय चला जाता है और वो बस थोड़ी सी ही लकड़ियां काटता है।
आज तो बहुत थोड़ी ही लकड़ियाँ हैं, कैसे गुजारा होगा?
घर पर पहुंचकर, आज बहुत थोड़ी ही लकड़ियां लाए हैं, क्या हुआ है?
कुछ नहीं, गाय का बछड़ा गड्ढे में गिर गया था, उसी को निकालने में समय ज्यादा लग गया।
हे ऊपर वाले, तू कब हमें रोजगार में बरकत देगा? हम कब दो वक्त की रोटी चैन से खा पाएंगे? हमारी बेटी भी भूखी है। तभी गाय की आवाज आती है और दोनों घोंसले से निकलकर बाहर आते हैं।
हे ऊपर वाले, हमारे खाने का तो ठिकाना भी नहीं है और तुम ये गाय और इनके बछड़ों को भी घर ले आए।
लगता है ये गाय मेरे पीछे पीछे आ गई है। मैंने इसकी मदद की थी, इसलिए मेरे साथ आ गई है। मैं इन्हें नहीं लेकर आया।
कोई नहीं, जब आई है तो रख लेते हैं, जितना होगा उतना दे देंगे खाने को। इस गरीबी के चलते पहले ही पुरखों की जमीन जायदाद सब जमींदार के पास गिरवी रख दी है। अब यह घर बचा है, इसका भी नहीं पता कब चला जाएगा। कैसे हम इन तीन गाय और उसके बछड़े को पालेंगे?
रानो, जो होगा देखा जाएगा। कल की क्यों सोचती हो? ऊपर वाला जो करेगा सही करेगा। सब ऊपर वाले पर छोड़ दो। मैं देखता हूँ कुछ खाने को हो तो खाना खाया जाए।
जो थोड़ा बहुत खाने को घर में था दोनों वही खा लेते हैं और कुछ खाना गाय और उसके बछड़े को डाल देते हैं। अगले दिन सुबह जिस गाय का बछड़ा है वो दूध देती होगी, थोड़ा दूध निकाल लो, हमारा भी काम हो जाएगा। थोड़ा दूध बेटी भी पी लेगी।
ठीक है, अभी निकाल कर लाता हूँ।
टुन्नू देखता है कि दूध काफी पीला है, वो अंदर लाकर रानो को भी दिखाता है।
यह देखो रानो, यह दूध कितना पीला है।
छोड़ो टुन्नू जी, जो है यही गर्म कर लेती हूँ। फिर ranochidiya दूध गर्म करने लगती है, तभी वो चिल्लाती है, अरे जल्दी आओ यहाँ पर, यह क्या है?
अरे ये तो सोना है रानो।
यानी कि यह गाय सोने का दूध देती है। हे ऊपर वाले, तूने हमारी सुन ली, अब हमारे दुखों का निवारण हो जाएगा।
हाँ सही कह रही हो तुम। अब हमारी गरीबी भी दूर हो जाएगी और हमारी बेटी भी औरों की तरह स्कूल जा पाएगी।
हमें चलकर गाय का धन्यवाद करना चाहिए, उसने हमारी मदद की है। और फिर दोनों गाय के पास पहुंच जाते हैं। हे गौ माता, आपके दूध से जो सोना निकला है उससे हमारी बहुत मदद हो गई, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तभी दूसरी गाय गोबर कर देती है। अजी यह देखो, सोने का गोबर, लगता है भगवान हम पर बहुत प्रसन्न हो गया है जो हमें यह गाय दी है। तभी टुन्नू हाथ जोड़कर तीसरी गाय से कहता है,
यह गौ माता, आप भी अपना चमत्कार दिखाइए।
तभी तीसरी गाय के मुंह से सोने के सिक्के निकलने लगते हैं। सच में ऊपर वाले ने हमें बहुत बड़ी सौगात दी है। गौ माता, मेरा प्रणाम अपने चरणों में स्वीकार करो। आपकी बहुत बहुत कृपा हुई है हम पर, जो आप लोग हमारे घर आए। कुछ दिन में उनकी गरीबी भी दूर हो जाती है। फिर एक दिन, अजी सुनते हो, मेरे मन में ख्याल आया है, अब हम लोगों के पास बहुत पैसे हो गए हैं, क्यों ना हम पुश्तैनी जमीन जायदाद जो हमने जमींदार के पास गिरवी रखी थी उसे वापस ले लेते हैं।
तुम ठीक कह रही हो, मैं कल ही जाकर जमींदार से बात करता हूँ।
अगले दिन जमींदार के घर।
राम राम जमींदार साहब।
राम राम। और टुन्नू, आज कैसे आना हुआ? सब ठीक है?
जमींदार साहब सब ठीक है, आपकी दुआओं से। आपके पास जो मैंने अपनी पुश्तैनी जमीन जायदाद गिरवी रखी थी उसका हिसाब करना है। आप मुझे बता दीजिए, मैं आपको दे दूंगा और आप मुझे मेरी जमीन वापस दे दें।
इस टुन्नू के पास इतना पैसा कहाँ से आया? हम्म, पता लगाना पड़ेगा। ये तो बहुत खुशी की बात है। आप मुझे एक दो दिन का समय दो, हिसाब किताब करके आपको बताता हूँ।
टुन्नू अपने घर चला जाता है। उसके बाद
पहलवान, अरे इधर आ जल्दी, जरा मुझे कल तक पता लगा कर बता कि उस टुन्नू के पास इतना पैसा कहाँ से आ रहा है।
पहलवान कौवा रानो के घर के पास जाकर छुप जाता है और गाय को सोने का गोबर करते हुए देख लेता है और सारी बात आकर वह जमींदार धनी कौवा सिंह को बताता है। और अगले दिन
टुन्नू, तुम्हारी पुश्तैनी जमीन के बदले तुम्हें मुझे अपनी गाय देनी होगी।
मगर जमींदार साहब, बात तो पैसे की हुई थी कि आप मुझे कल पैसे बता देंगे कि कितना हिसाब हुआ है। अब ये गाय कहाँ से आ गई बीच में?
देख लो टुन्नू, अगर तुम्हें अपनी जमीन चाहिए तो मुझे गाय ही चाहिए।
टुन्नू चिड़ा घर आकर सारी बात रानो को बताता है। दे दो गाय हमारे पास तो फिर भी दो गाय रहेंगी, अगर जमीन जायदाद नहीं छुड़वाई तो हमारे पूर्वजों की आत्मा को शांति नहीं मिलेगी।
ठीक है, जैसा तुम कहती हो कर लेता हूँ। मन तो नहीं करता, मगर कोई चारा भी तो नहीं है।
अब अगले दिन टुन्नू चिड़ा जमींदार कालू को एक गाय दे आता है और अपने सारे कागज जमींदार से ले आता है।
अब आएगा मजा, अब मैं इसके गोबर से जो सोना मिलेगा उससे बहुत अमीर हो जाऊंगा। हा हा हा।
अगले दिन
अरे इसका गोबर कहाँ है?
पूरा दिन गाय ने गोबर नहीं किया मालिक।
बेवकूफ, तुमने खाना खिलाया था या नहीं? और खिलाओ खाना।
सुबह नौकर खूब सारा खाना गाय को खिलाते हैं, लेकिन गाय गोबर करने की जगह बीमार पड़ जाती है।
तुमने मुझे बेवकूफ बनाया है। मुझे तो पहले ही लग रहा था कि गाय कोई सोने का गोबर करती है। जाओ टुन्नू को बुला कर लाओ।
फिर टुन्नू जमींदार के पास आता है।
मुझे नहीं चाहिए तुम्हारी गाय, मुझे मेरे पैसे दे दो, वरना मैं पंचायत बुला लूंगा और तुम्हें जेल भिजवा दूंगा।
मालिक, आप ही जिद कर रहे थे, अब मैं गाय को ले जाता हूँ और कल तक आपको पैसे दे दूंगा।
टुन्नू गाय को अपने पास ले जाता है और गाय टुन्नू के पास आते ही ठीक हो जाती है।
गौ माता, मुझे जमींदार को कल सुबह बहुत सारे पैसे देने हैं, मेरी मदद करो।
हाँ गौ माता, हमारी मदद करो, हमारी पुश्तैनी जमीन है, सब चली जाएगी, हमारी मदद कीजिए। इतना कहते ही पहली गाय बहुत सारा सोने का गोबर कर देती है, दूसरी गाय अपने मुंह से ढेर सारे सोने के सिक्के निकालती है और तीसरी गाय के थन से सोने का दूध निकलता है।
बहुत बहुत धन्यवाद गौ माता, अब हम अपने पूर्वजों की जमीन को छुड़वा पाएंगे। और अगले दिन टुन्नू जाकर जमींदार को उसके पैसे दे जाता है और उसके बाद वो दोनों हंसी खुशी अपना जीवन जीने लगते हैं। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। कृपया कमेंट करके बताएं कि आपको यह कहानी कैसी लगी और वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। कश्मीर के जंगल में एक विशाल पेड़ था जिस पर शाम होते ही सभी पक्षी एक साथ मिलते थे। उसमें से एक ranochidiya बहुत बुद्धिमान और समझदार चिड़िया थी। सभी उसकी बुद्धिमानी की तारीफ भी करते थे। एक दिन उसने एक नन्ही सी तरबूज की बेल को पेड़ के नीचे लिपटे देखा। वो तरबूज की बेल काफी छोटी और कच्ची थी। रानो उस बेल को इस तरह से देख रही थी कि मानो उसने कोई बड़ी चीज देख ली। फिर रानो ने उस तरबूज की बेल को उखाड़ने की सोची। रानो बड़ी हैरानी से बोली, ये बेल यहाँ कैसे आ गई? अगर यह बेल बड़ी हो गई तो हमारे झुंड के लिए बहुत बड़ा खतरा होगा और कोई भी सुरक्षित नहीं रहेगा। नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। मुझे अभी इस बेल को उखाड़ना पड़ेगा। फिर ranochidiya अपनी चोंच से उस बेल को उखाड़ने की कोशिश करती है। यह क्या, यह बेल तो उखड़ ही नहीं रही। अब मैं क्या करूं? एक काम करती हूँ, बाकी दोस्तों को भी बुलाकर लाती हूँ। फिर ranochidiya आवाज लगाकर अपने झुंड के सभी पक्षियों को पेड़ के नीचे बुला लेती है।
क्या हुआ रानो, तुमने हम सबको नीचे क्यों बुलाया है?
हाँ रानो, क्या बात है जो हम सबको एक साथ बुलाया है?
ये देखो इस बेल को, हमें इसे उखाड़ना पड़ेगा।
कैसी पागलों जैसी बातें कर रही हो ranochidiya, आखिर इस छोटी सी बेल से तुम्हें क्या दिक्कत है?
हाँ रानो, इस नन्ही सी बेल को तुम क्यों उखाड़ना चाहती हो?
अगर इस बेल को अभी नहीं उखाड़ा तो ये हमारे जान पर बनाएगी। यह हमारे लिए खतरनाक हो सकती है।
ये नन्ही सी बेल हमारी क्या जान लेगी? लगता है रानो ज्यादा सोच सोच कर पागल होती जा रही है। आखिर ये नन्ही बेल हमारा क्या बिगाड़ पाएगी? हमें इस बेल से कोई दिक्कत नहीं है। रानो, और तुम भी ज्यादा मत सोचो, कुछ भी नहीं होगा।
इस तरह सभी पक्षी रानो पर हंसने लग जाते हैं और सभी पेड़ के ऊपर चले जाते हैं।
छोड़ो रानो, रहने दो, कोई तुम्हारी बात नहीं सुनेगा। चलो यहाँ से चलते हैं।
कुछ दिनों में धीरे-धीरे वो बेल बढ़ती जाती है और उस पर बड़े-बड़े तरबूज लग जाते हैं। वो तरबूज की बेल पेड़ को पूरी तरह से जकड़ लेती है और सभी पक्षियों का उस पेड़ पर आना-जाना लगा रहता था।
यह सुंदर सी बेल हमारे लिए आखिर कैसे खतरा हो सकती है? बहुत सुंदर है ना ये बेल, और इस पर कितने अच्छे तरबूज लगे हैं।
हाँ हरिया तोता, तुम सोच रहे होगे कि यह सुंदर सी तरबूज की बेल हमें कैसे नुकसान कर सकती है।
हाँ रानो, मुझे अभी भी समझ नहीं आ रहा है आखिर ये तरबूज की बेल हमारे लिए कैसे खतरा बन सकती है।
हरिया, समझने के लिए एक पल ही काफी होता है, आज या कल तुम समझ ही जाओगे। दूसरी तरफ
सुनो दोस्तों, तुम्हें नहीं लगता रानो का दिमाग कुछ ज्यादा ही चल रहा है?
हाँ कालू, बात तो तुमने सही कही। देखो तो आते ही हरिया तोता को अपना ज्ञान बांटना शुरू कर दिया। छोड़ो कालू, चलो हमें अपने घर भी तो जाना है।
फिर वो सभी अपने घर के लिए निकलने लगते हैं। तभी कालू को झाड़ियां हिलते दिखती है।
चलो कालू चले, वहाँ क्या देख रहे हो?
फिर वो सभी वहां से चले जाते हैं। तभी उस झाड़ी से एक शिकारी बाहर निकलता है।
वह बाल बाल बच गया। अगर वो कौवा मुझे देख लेता तो बहुत बड़ी समस्या हो जाती। अब जल्दी से जाल लेकर आता हूँ और उस पेड़ पर बिछा देता हूँ।
शिकारी अपना जाल लेकर आता है और पेड़ के नीचे आकर खड़ा हो जाता है।
ओए ओए, कितना बड़ा पेड़ है। चलो अच्छा है, इस पेड़ पर चढ़ने के लिए ये तरबूज की बेल भी है। अब जल्दी से इस पेड़ पर चढ़ता हूँ और जाल बिछा देता हूँ।
फिर शिकारी तरबूज की बेल की सहायता से पेड़ पर चढ़ता है और जाल बिछा देता है।
अरे कालू, वो देखो, रानू अकेले पीछे क्यों उड़ रही है?
अरे ध्यान से देखो, वो अकेले नहीं है, साथ में उसका चेला भी है। मुझे लगता है किसी दिन हमारे झुंड को ज्ञानियों का झुंड बोलने लगेंगे।
ये कहकर वो सब पक्षी हंसने लगते हैं।
तुम उन्हें कुछ कहते क्यों नहीं? जब भी देखो हर कोई तुम्हारा मजाक ही उड़ाता रहता है। तुम इस झुंड की सबसे समझदार और बुद्धिमान चिड़िया हो, क्या तुम उन लोगों को कुछ नहीं बोलोगी? तुम्हें इस झुंड का नेतृत्व करना चाहिए।
नहीं, मैं किसी को कुछ नहीं बोल सकती, ना ही मैं इस झुंड का नेतृत्व कर सकती हूँ। कोई मेरी बात नहीं सुनेगा। अब तुम्हें ही इस झुंड का नेतृत्व करना चाहिए। तुम आगे जाओ।
ठीक है रानो, जैसा तुम कहो।
शाम होते ही सभी पक्षी उस पेड़ के पास आ जाते हैं। जैसे ही सब पेड़ पर उतरे तो सारे एक एक करके शिकारी के जाल में फंसते गए। जब वो जाल में फंस गए और एक दूसरे को देखते रहे तो तब उन्हें रानो की बुद्धिमानी और समझदारी का पता चला। तभी ranochidiya भी वहां आ गई। हे भगवान, अरे नहीं, ये क्या, तुम सब ठीक तो हो ना?
हम मूर्ख हैं रानो, हमें माफ कर दो। रानो, हमने तुम्हारे साथ बहुत गलत व्यवहार किया है।
अब तुम माफी क्यों मांग रहे हो? यह सब तुम्हारी ही गलती है। अगर तुमने ranochidiya की बात मान ली होती तो हम इस समस्या में नहीं फंसते।
नहीं, हम इस समस्या में इस तरबूज की बेल के कारण आए हैं।
इस तरह से सभी बहस करने लगते हैं। ठीक है, अब शांत हो जाओ। अब मुझे तुम्हें इस जाल से निकालने के लिए कुछ उपाय सोचने दो।
रानो, हम सब मूर्ख हैं, हम तो माफी मांगने के लायक भी नहीं हैं। हम बहुत शर्मिंदा हैं रानो। अब इस संकट से निकलने का उपाय तुम ही हमें बता सकती हो। और सुनो रानो, आगे से हम सब तुम्हारी कोई भी बात नहीं टालेंगे।
पर साथियों, मुझे भी कुछ समझ नहीं आ रहा, मैं क्या करूं, कैसे तुम सबको इस परेशानी से बाहर निकालूं? वो सब पक्षी बहुत परेशान थे। तभी उस बेल पर लगा तरबूज उन सब पक्षियों से कहता है,
मेरी बात ध्यान से सुनो पक्षियों, तुम सब घबराओ मत, मैं तुम्हें इस परेशानी से बाहर निकाल सकता हूँ। सुनो पक्षियों, जब वो शिकारी आएगा तो तुम सब मरने का नाटक करना। शिकारी तुम्हें मुर्दा समझकर जाल से निकालकर पटकता जाएगा। वहाँ भी मुर्दों की तरह पड़े रहना। जैसे ही तुम सबको वो बाहर निकाल देगा तो मैं आवाज लगाऊंगा, तो तुम सब मेरी आवाज सुनते ही उड़ जाना। क्या तुम सब समझ गए?
हाँ, जादुई तरबूज, हम सब समझ गए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आप इतनी बड़ी परेशानी में हम सबकी मदद कर रहे हैं। फिर सुबह हो चुकी थी, सबको शिकारी के आने का इंतजार था और जब शिकारी आया तो पक्षियों को मरा देखकर हैरान हो गया, क्योंकि उन सभी पक्षियों ने वैसे ही किया जैसे उस जादुई तरबूज ने कहा था।
अरे यह सब कैसे मर गए? अब मैं मरे हुए पक्षियों का क्या करूंगा? अब इन्हें फेंकने के अलावा मेरे पास कोई उपाय नहीं है।
शिकारी ने जाल उतारा और सचमुच ही पक्षियों को मरा हुआ समझकर जमीन पर पटकता गया।
हाय हाय, मार दिया रे।
जैसे ही शिकारी ने आखिरी पक्षी को निकाला तो जादुई तरबूज ने तुरंत आवाज निकालना शुरू कर दिया। शिकारी ने जैसे ही हैरानी से ऊपर देखा तो सारे पक्षी एक साथ उड़ गए। शिकारी उन्हें उड़ता देख हैरान रह गया, लेकिन कालू का पैर जाल में फंस गया।
बचाओ बचाओ, अरे कोई कोई मुझे बचाओ।
जैसे ही शिकारी की नजर कालू पर पड़ी तो वो तुरंत उसे पकड़ने के लिए उसकी ओर दौड़ा। तभी जादुई तरबूज की बेल उस शिकारी पर हमला कर देती है।
नहीं नहीं, मेरे ऊपर से हटाओ, आ, आ मेरे ऊपर से हटाओ, ओए हटाओ यहाँ से हटाओ।
फिर वो सब तरबूज की बेल शिकारी पर हमला कर देती है और फिर पक्षी कालू को उस जाल से छुड़ाते हैं।
ओए छोड़ दो, छोड़ दो मुझे, मुझे माफ कर दो, मैं दोबारा ऐसा कभी नहीं करूंगा। ओए हटाओ, छोड़ दो, छोड़ दो मुझे, मुझे छोड़ दो।
और इस तरह सब पक्षी तरबूज की बेल की वजह से शिकारी की जाल से निकलकर अपनी जान बचा पाए और उस दिन से किसी भी पक्षी ने रानो की बात नहीं टाली। अब रानो ही झुंड का नेतृत्व करने लगी और वो सब पक्षी एक साथ खुशी-खुशी रहने लगे। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। कृपया कमेंट करके बताएं कि आपको यह कहानी कैसी लगी और वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।
गुड़िया अपनी माँ raano chidiya के साथ रहा करती थी। उनके पापा के ना होने के कारण घर में किसी मर्द का सहारा नहीं था। रानो खेती में अनाज की छंटाई का काम करती और बचा कुचा अनाज घर ले जाती। उसी से वो अपने परिवार का पेट भरती। कुछ समय बीत जाता है, raano chidiya की सेहत अचानक बिगड़ जाती है, जिससे वो काम पर नहीं जा पाती। उनकी ऐसी हालत देख आस पड़ोस के पक्षियों से जितना बन पड़ता उतना गेहूं देकर उनकी मदद किया करते थे। एक दिन गुड़िया बेटी ने माँ से पूछा,
माँ रोटियां बना दूं?
मटके में गेहूं पड़ा हुआ है जिसे छांटना है।
मैं साफ कर दूंगी माँ, मैं उसी की सफाई के लिए जा रही हूँ। पर माँ गेहूं में बहुत कंकर हैं, सफाई करने में एक घंटा लग जाएगा। आधे से ज्यादा तो कंकर और गेहूं तो ना के बराबर होता है। ये किसने ऐसा गेहूं दिया है?
मुफ्त में मिला हुआ गेहूं ऐसा ही तो होगा बेटा, अपनी किस्मत में यही लिखा है बेटी। तभी दरवाजे पर ढोल बजाते हुए एक बाबा आए।
गरीबों की सुनो वो तुम्हारी सुनेगा, तुम एक पैसा दोगे वो दस लाख देगा।
बाबा हमारे पास कुछ नहीं, आप अगले घर जाइए।
दहलीज पर आए हुए बाबा को खाली हाथ नहीं भेजा करते, जो है वह दे दो बेटी।
माँ बेटी के मना करने पर भी बाबा जी वहां से नहीं हिले, इसलिए गुड़िया ने अपनी माँ से कहा,
माँ हमारे पास जो है उन्हें देंगे तो उन्हें खुद समझ में आ जाएगा।
फिर गुड़िया कंकर से भरा हुआ गेहूं वो बाबा को देने जाती हैं। ये देख बाबा गुड़िया चिड़िया की ओर देखते रहे।
बाबा हमें क्षमा कीजिए, हमारे पास इसके अलावा और कुछ नहीं, इसीलिए हम आपको देने से मना कर रहे थे। हमें गलत मत समझिए।
कोई बात नहीं बच्चा, क्या हुआ, पुण्य खाली नहीं जाता। ये।